हेलो एवरीवन, जैसा कि मैंने आप लोगों को बोला हुआ है कि जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगा मैं आपको इमीडिएटली इन्फॉर्म करूंगा। तो अभी जो नोटिफिकेशन आया वो Indira Gandhi Delhi Technical University for Women's के लिए आया है। लास्ट ईयर भी इसमें इम्पीटस की काफी सारी गर्ल्स गई हैं और मैं उम्मीद करता हूं इस बार भी बहुत सारी गर्ल्स जाएंगी। पर इसको लेके कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो मैं बता दूं, क्योंकि एक तो पहले तो वुमेन्स के लिए है और दिल्ली यूनिवर्सिटी के लिए है। क्या-क्या बातें ध्यान रखनी, मैं बिल्कुल श्योर हूं कि आपको मैं पूरी चीजें बताऊंगा, उसके बाद भी आप वही क्वेश्चन पूछेंगे जो मैंने इस वीडियो में कवर किए। इसलिए वीडियो को पूरा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि इसकी एग्जाम डेट को लेके बड़ा डाउट है सभी को कि 19 जून को इसका एग्जाम है और 20 जून को निमसेट का, तो ऐसे में क्या करें। तो पहले मैं एक बार फिर बता दूं कि Indira Gandhi Delhi Technical University for Women जो है वो पीजी और पीएचडी प्रोग्राम के लिए इन्होंने ओपन किया है। और पीजी और पीएचडी का मतलब केवल एमसीए नहीं है, और भी पीजी प्रोग्राम्स हैं और पीएचडी प्रोग्राम्स हैं। क्या अनाउंस किया है वो ध्यान से सुनिएगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और इसके साथ मैं आपके जो डाउट्स हैं वो बड़े इजीली बता सकता हूं कि आप लोगों को क्या एक्शन लेना चाहिए। Number one, opening of admission portal 12 तारीख से, 12/5 से हो चुका है ओपन, और लास्ट डेट ऑफ सबमिशन है 13/6, यानी आपको जून के 13 तारीख तक का समय है, ठीक है। फिर इसका एडमिट कार्ड आएगा 16 तारीख को और एग्जाम होगा 19 को। आपकी जो कंफ्यूजन है उस पर मैं अभी 2 मिनट में आ रहा हूं कि क्या करना होगा। एग्जाम होगा conduction in CET common entrance test for MCA, ठीक है। रिजल्ट डिक्लेयर होगा 23 को। ये सब चीजें आगे की है। प्रॉब्लम कहां होगी वो समझ लीजिए, क्योंकि इसका एग्जाम सेंटर आपको दिल्ली जाके देना होगा और आप सबको पता है कि 20 जून को निमसेट का एग्जाम है। तो ऐसे में हम क्या एक्शन लें? तो मैं जो आपको बोलूंगा, अगर आपने वो काम किया तो बहुत हाई चांसेस है, इनफैक्ट मैं बोलूंगा मोर देन 90% चांसेस बात के हैं कि एग्जाम को ये पोस्टपोन कर दें, निमसेट के बाद ले लें। तो उसके लिए क्या करना होगा बताऊंगा, पर एक बार फिर सुनिए। नंबर 1 की ओपनिंग हो गई है 12/5 से और 13 तारीख तक का आपके पास जब समय, 13 जून तक। इसका मतलब आप चाहें तो इसका फॉर्म 10 जून को भी भर सकते हैं, कोई ने आपको ये तो नहीं बोला अभी भर दे, क्योंकि निमसेट के पहले आपका मूव करना ठीक नहीं है। अगर आप दिल्ली रहते हैं तो अलग बात है, अदरवाइज या तो फिर आप एग्जाम छोड़ दें। तो 10 जून तक तो आपको अब करना क्या होगा वो मैं बताता हूं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ये एडमिशन प्रोसीजर, इन सब पे तो मैं आता ही हूं, पर उससे पहले मैं आपको बताता हूं, ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आपको विजिट करना है, ठीक है, igdtuw.ac.in। और ये जो है हेल्प डेस्क है, इस हेल्प डेस्क के थ्रू आप काफी सारी चीजों को कवर कर सकते हैं। कैसे कि एक तो आप यहां पर ईमेल करें जिस पे लिखा हुआ है क्लियरली, ध्यान दीजिएगा, no reply at the rate I G D T U W dot A C dot in, और इनको एक रिक्वेस्ट भेजिए कि निमसेट का, क्योंकि ये भी निमसेट के थ्रू बच्चों को लेते हैं अगर इनकी एग्जाम के थ्रू सीट फिल नहीं होती, कि 20 जून को है, ऐसे में 19 जून को एग्जाम देना पॉसिबल नहीं है। और साथ में एमसीए के लिए एक अलग डिपार्टमेंट भी है, उनको भी आप मेल करिए रिक्वेस्ट फॉर्म में M C A admission at the rate I G D T U W dot A C dot in. तो आपके इस पर मेल करने से आपको मैं बिल्कुल बोल सकता हूं बहुत ही पॉजिटिव रिस्पांस मिलेगा। आप मेल करने के बाद रिस्पांस की वेट मत करिएगा, आप बस मेल करके छोड़ दीजिए। अब मान लीजिए कि एग्जाम डेट इन्होंने पोस्टपोन कर दी, तो आपको पहले से पता चल जाएगा, यानी आपको अभी तो दिख ही रहा तेरह छह है, तो अगर एग्जाम डेट पोस्टपोन हुई तो भी आप फॉर्म भर दें, नहीं हुई तो 10 मई को डिसाइड कर लीजिएगा, 10 जून को सॉरी, कि क्या करना है। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि आप बहुत ध्यान से सुनिए, कोई जल्दबाजी मत करिए फॉर्म फिल करने में, क्योंकि इनके एग्जाम सेंटर के लिए आपको मूव करना पड़ेगा। अब बात आती है एलिजिबिलिटी की। तो एलिजिबिलिटी के लिए बड़ा सिंपल सा लॉजिक है कि आपका एक तो ग्रेजुएशन जो है, बैचलर डिग्री जो है वो 60% में होना चाहिए, और ट्वेल्थ में आपका मैथमेटिक्स एज अ सब्जेक्ट होना चाहिए, ऑप्शनल या एड ऑन सब्जेक्ट या ऑप्शनल रेगुलर सब्जेक्ट, या फिर आप बीसीए, बीआईटी और बीआईएस इन तीन में से कोई एक है। सुनिएगा, बीसीए, बीआईटी और बीआईएस, तो फिर आपके 60% ही कंसीडर किए जाएंगे। इसका मतलब यहां पर और लिखा है, तो अगर आप ट्वेल्थ मैथ्स वाले नहीं है पर इन तीन में से कोई डिग्री है तो आप कंसीडर होगे, और यहां पर आपकी बैचलर डिग्री कोई और हो तो टेंथ प्लस टू लेवल पे आपको मैथमेटिक्स लगेगी। क्लियर है बात? फिर एडमिशन प्रोसेस जो है वो थ्रू टेस्ट होगा, जो कि सीईटी एंट्रेंस एग्जाम होगा, उसके थ्रू होगा, और इसके रिजल्ट पे रैंकिंग पर आपको कॉलेज मिलेगा, रैंक वाइज सिलेक्शन होगा। नंबर ऑफ टोटल सीट जो है वो 75 है, अलग-अलग कैटेगरी की सीधे-सीधे दी हुई है। किस तरह से एक अलग से कश्मीरी वाली दी है, इसलिए टोटल हम बोल सकते हैं 76 सीट्स हैं। ओके बेटा, और ये एमटेक वाला प्रोग्राम है, एमटेक और MCA master in computer application, इसका ड्यूरेशन 2 ईयर का, यानी ये जो प्रोग्राम है वो 2 ईयर का है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, फिर से ध्यान से देख लीजिए। और ये जो है चीज हेल्प डेस्क, यहां पर आप इनको मेल करके इस बात की रिक्वेस्ट करिए, और ये स्पेशली गर्ल्स के लिए है। तो अगर आप गर्ल्स मेल करेंगे कि निमसेट का एग्जाम सर 22 जून को है, ऐसे में 19 जून को पेपर देना पॉसिबल नहीं है। इफ पॉसिबल कि वो 20 जून के बाद कर दे तो बहुत हाई चांसेस हैं। बाकी जो सीनियर बच्चे हैं मैंने उनको भी बोला है, उन्होंने भी एडमिनिस्ट्रेशन में ऑब्वियसली बात करेंगे वो भी, पर उनके बात करने का जो भी होगा इफेक्ट, पर आप भी अपनी तरफ से मेल करिए, तो इस बात के चांसेस हाई हैं। फिर बोलूंगा, अब आपकी जो प्रॉब्लम है, जैसे कल से ही जैसे ही आया था, मैं रुका इसलिए था कि मैं समझना चाह रहा था, कल से जैसे ही आया कुछ बच्चों ने कि सर हमने फॉर्म भर दिया है पर वो 19 तारीख को, भाई जिसकी लास्ट डेट 13 जून आज की डेट में दिख रही है, उसके लिए आप अभी से मत भरिए, आप 10 जून ले लीजिए।
दस जून तक ये क्लियरिटी, दस जून के पहले आ जाएगी, पर दस जून तक ये क्लियरिटी आ जाएगी। एक सिवा कल कई बच्चे पूछे थे सर क्या निमसेट की डेट बढ़ सकती है? भाई ये सब क्लियरिटी भी दस जून तक आ जाएगी। वैसे निमसेट की डेट नहीं बढ़ेगी जब तक ऑफिशियल कोई नोटिफिकेशन ना आए, पर एक सेवा मान लीजिए बढ़नी भी होगी तो दस जून तक हमें सब कुछ पिक्चर क्लियर होगी। तो इसलिए मैं बोलूंगा कि आपकी जो प्रॉब्लम है वो है क्योंकि इसका एग्जाम सेंटर के लिए आपको दिक्कत आएगी। लास्ट टू ईयर से क्या था, कोविड के वजह से बच्चों ने घर पे एग्जाम दिया, पर इस बार ऐसा नहीं होगा। तो कैंपस के एग्जाम देने के लिए आपको दिल्ली मूव करना पड़ सकता है, उस समय आपको प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर उनके अदर सेंटर हो तो ऐसा ऑप्शन नहीं है अभी फिलहाल में। तो आप एक मेल जरूर करिए और पैनिक मत होइए, कॉलेज अच्छा है, फॉर्म भरना चाहिए। फॉर्म भरने को लेके ज्यादा टेंशन ना ले, आपको लगे तो आप दस जून तक भर सकते हैं, गर्ल्स के लिए एक अच्छा ऑप्शन है। तो यहां पर यही बोलूंगा, बाकी कोई भी न्यूज होगी, हम लोगों ने भी यहाँ अपने कैंपस में जो बच्चे हैं उनको बोलूंगा मैं मेल करने के लिए, और स्टार्ट भी कर दिया उन्होंने, आप लोग भी करिए, जिससे कि इसकी टेंटेड अभी जो डेट है वो हो सकता है पोस्टपोन होके आगे बढ़ जाए। एक सेवा नहीं बढ़ती फिर ये डिसीजन आपको लेना है कि इसका फॉर्म भरना है कि नहीं, अकॉर्डिंग टू निमसेट प्रिपरेशन। और मुझे लगता है अगर आप निमसेट की अच्छी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो फिर आप डिसाइड करने में इजीली डिसीजन ले सकते हैं। तो thank you and all the best. Form भरिएगा, अच्छा एग्जाम है, पर फॉर्म भरने के लिए जल्दबाजी मत दिखाइए। फिर बोलूंगा तेरह जून जिसकी लास्ट डेट है, आप दस जून तक उसके लिए प्लान कर सकते हैं। अभी जो करना है आपको वो एक ही काम करना है कि आप मेल करके नो रिप्लाई और एमसी एडमिशन पे मेल करके एक रिक्वेस्ट जरूर भेजिए। Thank you and all the best.